Hello students, welcome back to my channel. I am Jayashree Yadav. So बच्चों, हम क्लास ट्वेल्थ का अकाउंट्स का सैम्पल पेपर सॉल्व कर रहे थे अकाउंटेंसी का। सो, ये पार्ट टू है, पार्ट वन मैंने अपलोड कर दिया है, आप जाके उसे प्लीज़ देखना। सो पार्ट टू में हम पार्ट वन का सेक्शन बी कवर करेंगे, ठीक है। तो इसको हम करते हैं, चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। From question number 19 to 36 attempt 15 question. इसमें हमें 15 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। सबसे पहले नाइनटीन क्वेश्चन हम देख लेते हैं। Angle and Circle are partners in a firm. Their balance sheet showed furniture at 2 lakh, stock at 1 lakh 40,000, debtors at 1 lakh 62,000 and creditors at 60,000. Square, Square was admitted as a new profit sharing ratio agreed at 235 ratio. ठीक है। Stock was revalued at 1 lakh. Creditors of 15,000 were not likely to be claimed. Debtors for 2000 have become irrecoverable and provision for doubtful debts to be provided at 10%. Angle share in loss on revaluation amounted to 30,000. Revaluate value of furniture will be. तो revalued value of furniture हमें निकालनी है, कैलकुलेट करना है। तो देखो इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे, हम एक रफ में रिवैल्यूएशन अकाउंट बना लेते हैं ताकि हमें समझ में आ जाए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19, ठीक है। एग्जाम में आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है बच्चे, यहाँ पे सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए रफ में बना बनवा रही हूँ ये चीज़ें, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। <clears throat> अब देखो क्वेश्चन में ये क्या बोल रहा है, stock was revalued at 1 lakh. हमारा स्टॉक था कितने का, वन लाख फोर्टी थाउजेंड का, ठीक है। अब कितने का हो गया, 1 लाख का। तो कितने का भाई हमारा स्टॉक डिक्रीज हो गया, तो हम उसे डेबिट साइड में शो करेंगे, राइट। तो स्टॉक 40,000, ठीक है, क्लियर, बात समझ में आई। उसके बाद creditors 15,000 are not likely to be claimed, मतलब कहाँ दिखाएंगे, अब हमें नहीं देने, 15,000 क्रेडिटर्स को अमाउंट पे नहीं करनी, are not likely to claim. तो हमारे लिए क्या हो गया, मुनाफा, प्रॉफिट, तो हम उसे कहाँ शो करेंगे, क्रेडिटर्स, क्रेडिट साइड में। तो यहाँ पे दिखा देंगे क्रेडिटर कितने का, 15,000। बात समझ में आई बच्चे, ठीक है। Then debtors for 2000 have become irrecoverable and provision for doubtful debts to be provided at 10%. जो डेटर्स है हमारे वो क्या बन गए भाई, इरिकवरेबल, मतलब बैड डेप्ट्स हो गई है हमारे, टू थाउज़ेंड के हमारे बैड डेप्ट्स हो गए और ये बोल रहे हैं कि हमें प्रोविज़न बनाना है। ठीक है, प्रोविज़न फॉर डाउटफुल डेप्ट्स। तो प्रोविज़न देखो बनाना है तो डेटर्स पे बनाएगा प्रोविज़न। डेटर्स हमारे कितने हैं? One lakh sixty two thousand में से हम माइनस कर देंगे टू थाउजेंड, क्योंकि ये तो हमारे बैड डेप्ट्स हो गए। अब भाई हमें पैसा नहीं मिलेगा टू थाउजेंड लोगों से, ठीक है, दो हज़ार हमें अमाउंट नहीं मिलेगी, तो कितनी अमाउंट आ जाएगी ये हमारी वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। अब इस पे हमें प्रोविज़न करना है टेन परसेंट, तो इसका टेन परसेंट हम करेंगे तो ये कितना आ जाएगा हमारा सिक्सटीन थाउजेंड। क्लियर? ठीक है, यहाँ तक समझ में आया सभी को। उसके बाद क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, Angle share in loss on revaluation amounted to thirty thousand. हमारा यहाँ पे लॉस हो गया और एंगल का कितना अमाउंट आ रहा है भाई थर्टी थाउजेंड, मतलब लॉस ऑन रिवैल्यूएशन हमारा हो गया है। एंगल का आ रहा है थर्टी थाउजेंड एंड सर्कल का कितना आएगा भाई, यहाँ पे देखो ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आपको गिवन नहीं है, न्यू गिवन है। ओल्ड नहीं गिवन तो हम क्या एज्यूम करेंगे कि वो इक्वली है, तो सर्कल का भी कितना आएगा थर्टी थाउजेंड ही, ठीक है। तो ये टोटल हमारा कितना आ जाएगा भाई सिक्सटी थाउजेंड। तो यहाँ पे हमारा कितना आ रहा है टोटल सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अब यहाँ का टोटल करके देखो आपका ये आएगा फिफ्टी एट थाउजेंड आपका यहाँ पे टोटल आ रहा है। क्या ये मैच हो रहा है हमारा? नहीं हो रहा ना मैच हमारा यहाँ पे। तो हमें क्या करना है, मतलब यहाँ पे एक और अमाउंट आएगी, तो वो क्या अमाउंट आएगी हमारी देखो, यहाँ पे फिफ्टी एट थाउजेंड आ रहा है इसका टोटल, इन तीनों का टोटल यहाँ पे सेवेंटी फाइव थाउजेंड आ रहा है, मतलब हमारा फर्नीचर, ठीक है, फर्नीचर की वैल्यू हमारी डिक्रीज हुई है। यहाँ पे फर्नीचर हमारा कितने का था भाई, टू लाख का था। तो देखो सेवेंटी फाइव में से फिफ्टी एट थाउजेंड आप माइनस कर दोगे तो यहाँ पे हमारी फर्नीचर का पता चल जाएगा। हम डेबिट साइड में शो करेंगे कितनी अमाउंट हम शो करेंगे फर्नीचर की, सेवनटीन थाउजेंड, ठीक है। Seventy five thousand minus fifty eight thousand, तो ये बैलेंस अमाउंट हमें पता चल गया। अब आप देखोगे तो ये हमारा आंसर मैच हो जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा इधर, सेवनटीन थाउजेंड था, सेवनटीन थाउजेंड मतलब टू लाख हमारी क्या थी, फर्नीचर की वैल्यू गिवन थी, तो हम सेवनटीन थाउज़ेंड माइनस कर देंगे। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा बच्चे, जल्दी से बताओ मुझे। <clears throat> डी आ जाएगा right answer, that is one lakh eighty three thousand. बात समझ में आई? ठीक है, अब देखो next, Asha Nisha are partner sharing profit in ratio of two is to one. Kashish was admitted for one fourth share of which one eight was gifted by Asha. The remaining was contributed by Nisha. अब ये क्या बोल रहा है भाई, वन फोर्थ शेयर के लिए हमने एडमिट किया कशिश को, लेकिन उसमें से वन एट्थ तो किसने गिफ्ट करा है, आशा ने गिफ्ट किया है वन एट्थ शेयर। तो निशा का शेयर हम निकाल लेते हैं। ठीक है, वैसे तो हाफ हाफ ही है, देखो निकालेंगे कैसे, वन बाई फोर में से अगर हम वन बाई एट माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि निशा कितना कंट्रीब्यूट कर रही है। ठीक है, तो एलसीएम लेंगे, एलसीएम आ जाएगा ये हमारा sixteen, so four minus two, two by sixteen, तो ये आ गया हमारा वन बाई, हाँ वन बाई फोर। ठीक है, सॉरी वन बाई एट। ठीक है, वन बाई एट आ गया, मतलब आधा आधा, one by eight Asha gift कर रही है and one by eight Nisha ने दिया है उसे। ठीक है, तो ये हमारा one by eight, one by eight क्या आ जाएगा, one is to one, sacrifice ratio निकल के आ गई हमारी। क्लियर, बात समझ में आई बच्चे यहाँ तक। उसके बाद देखो फर्म की वैल्यू है forty thousand, forty thousand firm की हमें क्या दे रखी है, वैल्यू दे रखी है। तो हम इसमें से कशिश का शेयर निकाल लेंगे गुडविल का, तो ये हमारा कितना आ जाएगा, वन बाई फोर से हम इसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा one lakh, sorry ten thousand. ठीक है, <clears throat> टेन थाउजेंड आ गया। अब टेन थाउजेंड को हमें क्या करना है, इन्होंने बोला है how much amount for goodwill will be credited to Nisha's capital account. Nisha के कैपिटल अकाउंट में हम कितना क्रेडिट करेंगे, तो सेक्रीफाइस रेशियो हमारी कितनी आ रही है, वन इज टू वन। तो टेन थाउजेंड को अगर हम करेंगे into one divided by two, तो ये हमारा आ जाएगा भाई फाइव थाउजेंड। तो राइट आंसर क्या आ गया, बी, फाइव थाउजेंड। ठीक है, Then 21, at the time of admission of a new partner Vasu, old partner Paresh and Prabhav had debtors of six lakh twenty thousand and a provision for doubtful debts of 20,000 in their books. As per terms of admission, assets was revalued and it was found that debtors worth 15,000. अब देखो यहाँ पे डेटर्स थे हमारे सिक्स लाख ट्वेंटी थाउजेंड के, ठीक है, और हमने एक प्रोविजन भी बना के रखा है ट्वेंटी थाउजेंड का भाई। अब हमें पता चल रहा है it was found that debtors worth fifteen thousand has turned bad, मतलब ये हमारे बैड डेप्ट्स हो गए पंद्रह हज़ार के भाई, ये हमारे डेटर्स थे, अब हमें ये पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है, and hence should be written off, और हमें इसे राइट ऑफ करना है। Which journal entry reflect the correct accounting treatment of the above situation? तो पहले तो हम इसकी जर्नल एंट्री पास कर लेते हैं। आप सभी ने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा, ठीक है, बैड डेप्ट्स की दो जर्नल एंट्री पास होगी यहाँ पे, एक तो बैड डेप्ट्स की, एक हमें यहाँ पे प्रोविजन भी गिवन है। तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, ये हमारा बैड डेप्ट्स कितने का हो गया भाई आपका, bad debts to debtor, clear, fifteen thousand and fifteen thousand, ठीक है। अब यहाँ पे प्रोविजन है ट्वेंटी थाउजेंड का, जिसको हम यूज़ कर लेंगे फिफ्टीन थाउजेंड, तो हमारे क्या हो गए बैड डेप्ट्स, ठीक है, जो डेटर्स थे वो हमारे बैड डेप्ट्स हो गए। तो provision for doubtful debts to bad debts, provision हम यूज़ कर लेंगे भाई, किस लिए बनाया जाता है प्रोविजन, तो ये हमारा क्या आ जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड एंड फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है, ये आपकी जनरल एंट्री हो गई। अब हम देखते हैं कि इस जो हमने अभी जनरल एंट्री कर रही है इससे रिलेट हमारा कौन सा करता है। देख लो, दो एंट्री हो रही है, bad debts to debtors and provision for doubtful debts to bad debts. तो इसका राइट आंसर क्या होगा, सबसे पहला bad debts to sundry debtors, provision for doubtful debts to bad debts, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा हमारा ए। क्लियर। अब नेक्स्ट ट्वेंटी टू देखो, Given below are two statements, one labeled as assertion and the other labeled as reason. सबसे पहला transfer to reserve is shown in P N L appropriation account, right. जो रिजर्व होता है हम वो profit and loss appropriation account में शो करते हैं। Reserve are charge against profit, ये तो राइट है। क्या ये सही है बच्चे? रिजर्व को हम चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट मानते हैं? नहीं ना, गलत, क्योंकि चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट हम क्या मानते हैं, रेंट, राइट, या फिर हमारा मैनेजर को कमीशन, मैनेजर कमीशन, राइट, इन्हीं को ही मानते हैं हम चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट या इंटरेस्ट ऑन लोन, लोन को मानते हैं हम, राइट। तो इसको हम रिजर्व को नहीं मानते, तो ये स्टेटमेंट हमारी गलत है। तो इसका क्या आ जाएगा, A is correct but B is wrong, तो ए हमारा सही आ जाएगा answer. Clear. Now twenty third देख लेते हैं। Anubhav, Shagun and Pulkit are partners in a firm sharing profit and loss in the ratio 2 to 1. On 1st April 2021, they decide to change their profit sharing ratio to 532. On that date, debit balance of profit and loss account 30,000 appear in the balance sheet and partner decide to pass an adjustment entry. ठीक है, which of the under mentioned option reflect correct treatment for the above treatment? तो देखो इस क्वेश्चन को आप कैसे करोगे। Twenty third question, adjustment entry हमें पास करनी है। ठीक है, सबसे पहले हम सेक्रीफाइस रेशियो निकाल लेते हैं। तो ओल्ड रेशियो और न्यू रेशियो देख लेते हैं हमारा क्या क्या है। सो ओल्ड रेशियो हमें कितना गिवन है, two two one and new ratio is five three two. Two two one and five three two. तो सबसे पहले अनुभव का निकाल लेंगे, कितना आ जाएगा, two by five minus five by ten, LCM आ जाएगा ten, so four minus five that is one by ten. तो ये आ गया हमारा गेन। ठीक है, उसके बाद पुलकित, पुलकित का क्या हो जाएगा भाई हमारा, one by five minus two by ten, तो ये आ जाएगा हमारा, एलसीएम लेंगे ten, two minus two zero, Pulkit कुछ नहीं कर रहा। एंड शगुन, शगुन का कितना आएगा, two by five minus three by ten, तो ये आ जाएगा LCM ten, four minus three that is one by ten. तो ये हो रहा है हमारा सेक्रीफाइस। ठीक है, ये आपका निकल गया। अब देखो क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, थर्टी थाउजेंड, तो थर्टी थाउजेंड का वन बाई टेन हम करेंगे तो कितना आ जाएगा भाई, थ्री थाउजेंड। ठीक है, thirty thousand into one by ten, तो ये आ गया आपका थ्री थाउजेंड। तो इसकी एंट्री क्या बन जाएगी आपकी, शगुन टू अनुभव, यही होगा। ठीक है, कितना कितना, three thousand and three thousand. तो अब हम जर्नल एंट्री देख लेते हैं क्या हो जाएगी ये हमारी।
तो इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगा? Shagun capital account will be debited. हमने शगुन को डेबिट किया था कितने से? थ्री थाउजेंड से। एंड अनुभव कैपिटल अकाउंट को हमने क्रेडिट किया था थ्री थाउजेंड से। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ए। Is it clear? ठीक है, अब नेक्स्ट ट्वेंटी फोर्थ देख लेते हैं हम। A B C are partners, their partnership deed provided for interest on drawing at eight percent per annum. B withdraw a fixed asset, fixed amount in the middle of every month. Middle है, ध्यान रखना, ठीक है, every month, and his interest on drawing amounted to four thousand eight hundred. I O C हमें दे रखा है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमें दे रखा है at the end of the year. What was the amount of his monthly drawings? सिर्फ ड्राइंग्स नहीं बोला बच्चे, मंथली ड्राइंग्स। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, नहीं तो गड़बड़ कर दोगे आप लोग, ठीक है। अब देखो, जब हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैलकुलेट करते थे तो उसका फॉर्मूला क्या होता था? Interest on drawing equals to drawing की अमाउंट आप लिखते थे, राइट। उसके बाद मल्टीप्लाई करते थे, रेट, रेट कितना गिवन है यहाँ पे हमें, eight divided by hundred into middle of every month बोला है तो आप क्या लेते हो, सिक्स डिवाइडेड बाई ट्वेल्व। यही फॉर्मूला होता था आप लोगों का, ठीक है। अभी हमें ये निकालना है, ड्राइंग निकालना है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमें गिवन है, कितना गिवन है, फोर थाउजेंड एट हंड्रेड। तो ये मैं यहाँ ले लेती हूँ फोर थाउजेंड एट हंड्रेड को, ठीक है, इसको इग्नोर करना। अब हम इसे सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व कैसे करोगे बच्चे, जल्दी से बताओ, ठीक है। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, फोर ज़ा एट, तो ये आ जाएगा। ड्राइंग को हम यहाँ लिख लेते हैं इंटू इसे ऊपर, ठीक है, ऐसे ही होगा। तो ये हमारा कितना आ जाएगा, one lakh twenty thousand, right, ठीक है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आ गया। I hope आपको ये कैलकुलेशन समझ में आ गई होगी बच्चे। मैंने कुछ नहीं किया, यहाँ पे forty eight thousand, four thousand eight hundred था, हम इस अमाउंट को यहाँ लेके चले जाएँगे, तो ये नीचे की अमाउंट है ये ऊपर आ जाएगी और ये वाली नीचे आ जाएगी, ठीक है, सिंपल वही किया है। तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आ गया हमारा यहाँ पे। अब हमें क्या करना है, अगर ड्राइंग पूछा होता तो हम इसे कर देते one lakh twenty thousand, but यहाँ पे हमें मंथली ड्राइंग पूछा है। मंथली पूछा है मतलब वन मंथ का, कितनी ड्राइंग्स है, तो हम इसे क्या कर देंगे, डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, तो ये हमारा कितना आ जाएगा, टेन थाउजेंड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। कई बच्चे गलती से one lakh twenty thousand answer आ गया करके टिक मत लगा देना, ठीक है। मंथली पूछा है, अगर सिर्फ ड्राइंग पूछा होता है तो हमारा one lakh twenty thousand answer आ जाता। अब नेक्स्ट ट्वेंटी फिफ्थ देखो, Abhay and Bal-, Baldwin are partners sharing profit in the ratio 3-1 on 31st March 2021. Firm's net profit is one lakh twenty-five thousand. The partnership deed provided interest on capital to Abhay and Baldwin 15,000 and 10,000 respectively. Interest on drawings हमें गिवन है 6,000 for Abhay and 4,000 for Baldwin. Abhay is also entitled to commission at 10% on net divisible profit. ठीक है, हम इसे कमीशन भी दे रहे हैं। Calculate profit to be transfer to partners capital account. तो हमें यहाँ पे <clears throat> प्रॉफिट कैलकुलेट करना है जो हम ट्रांसफर करेंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। अब देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, जल्दी से हम पी एन एल अप्रोप्रिएशन बना लेते हैं। एनपी हमें गिवन है, नेट प्रॉफिट कितना गिवन है भाई हमारा, one lakh twenty five thousand आपको गिवन है, क्लियर। ठीक है, अब क्या बोल रहा है ये भाई, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मतलब आईओसी हमें गिवन है कितना कितना, फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हजार और दस हजार। ठीक है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दोनों का हमें गिवन है इतना। ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी हमें गिवन है कितना कितना, six thousand and four thousand, तो six thousand and four thousand, ten thousand. ठीक है, उसके बाद हमें क्या बोला हुआ है भाई कि Abhay is entitled to a commission, commission करना है हमें, उसे कमीशन देना है ten percent on net divisible profit. Net divisible profit क्या होता है भाई, जल्दी से बताओ। नेट डिविजिबल प्रॉफिट देखो, कमीशन हम उसे देंगे लेकिन किस पे हम देंगे, one lakh twenty five thousand add करेंगे टेन थाउजेंड, तो ये हमारा कितना आ जाएगा भाई, one lakh thirty five thousand.
ठीक है, नेट डिविजिबल प्रॉफिट बोला है, जो हमारा जिसमें हम ट्रांसफ़र करते थे पार्टनर्स को, कैपि-, अ, पार्टनर्स को हम देते थे, उस पे हमें निकालना है नेट डिविजिबल प्रॉफिट। ठीक है, तो one lakh thirty five thousand में से आप fifteen thousand and ten thousand आप माइनस करोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, one lakh thirty five thousand minus twenty five thousand. ठीक है, तो ये हमारा कितना आ जाएगा, वन लाख टेन थाउजेंड। अब इसका हमें टेन परसेंट करना है तो टेन परसेंट इसका कितना आ जाएगा, इलेवन थाउजेंड, राइट। तो कमीशन हमारा कितना आ जाएगा, इलेवन थाउजेंड। ठीक है, अब आप इसे सॉल्व करोगे, one lakh thirty five thousand में से ये चीज़ें आप माइनस कर दोगे बच्चे, तो आपका कितना आ जाएगा प्रॉफिट, नाइन्टी नाइन थाउजेंड। ठीक है, जो आप प्रॉफिट डिवाइड करोगे पार्टनर्स में वो आपका आ रहा है नाइन्टी नाइन थाउजेंड। बट इस क्वेश्चन में थोड़ा सा गड़बड़ है। ठीक है, नाइन्टी नाइन थाउजेंड आपको कहीं पे भी ऑप्शन नहीं गिवन है। ठीक है, तो ये वाला आपको गलत दे रखा है क्वेश्चन, ध्यान में रखना। ठीक है, ये वाला गलत दे रखा है। सो नेक्स्ट हम देखते हैं twenty sixth question. Given below are two statements, one labelled as assertion and the other labelled as reason. So सबसे पहले revaluation account is prepared at the time of admission of partners, बिल्कुल सही है, हाँ भाई बनाते हैं हम। ठीक है, उसके बाद इसका जो रीज़न गिवन है वो क्या रीज़न सही है, देखो। It is required to adjust the value of assets and liabilities at the time of admission of a partner so that the true financial position of the firm is reflected. Yes, बिल्कुल सही रीजन गिवन है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये हमारा A and R both are correct. ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, R is the correct reason of A, तो ए हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा, both A and R are correct. अब ट्वेंटी सेवेंथ देखो, Apple limited forty five forfeited four hundred four thousand shares of twenty each fully called up on which only application money of six has been paid. ठीक है, सिक्स रुपीज ही पे किया है। Out of these two thousand shares were reissued and eight thousand has been transferred to capital reserve. Calculate the rate at which these shares were reissued. हमें वो रेट फाइंड आउट करना है जो आपने रीइश्यू किया होगा।
तो इसको देखो कैसे करेंगे हम, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। देखो सबसे पहले तो फोर फीट करें हमने, ठीक है। मैं आपको एंट्री वाइज करवा रही हूँ बच्चे, पेपर में आपको ये चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, सिर्फ आंसर निकालने से मतलब है हमारा। तो देखो शेयर कैपिटल फोर फीट की एंट्री क्या होती है, यही होती है share capital account to call in arrear to share forfeiture, ठीक है। कितने शेयर फोर फीट कर रहा है भाई, फोर थाउजेंड इंटू कितने से हम मल्टीप्लाई करेंगे बच्चे, यहाँ पे देखो ट्वेंटी, तो ये हमारा कितना आ जाएगा एट्टी थाउजेंड, ठीक है। Call in arrears four thousand shares थे, ये क्या बोल रहा है, application of six has been paid, twenty में से six rupees has been paid, तो कितना पे नहीं हुआ है फोर्टीन, ठीक है। तो अमाउंट कितना आ जाएगी जो अभी तक पे नहीं हुआ है, fifty six thousand. And share forfeiture में कितनी अमाउंट आ जाएगी, फोर थाउजेंड इंटू सिक्स जो पे किया हुआ है, that is twenty four thousand, ठीक है। बात समझ में आई। उसके बाद री इशू की एंट्री क्या होती है, bank account share forfeiture to share capital, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है कि कितना री इशू कर रहा है भाई ये हमारा टू थाउजेंड शेयर्स, तो टू थाउजेंड तो हमें पता है, तो शेयर कैपिटल में तो वही आती है, कितनी अमाउंट से कर देंगे ट्वेंटी से, तो ये कितनी आ गई हमारी फोर्टी थाउजेंड। अब हमें क्या निकालना है, बैंक और शेयर फोरफीचर, ये वाली अमाउंट कैलकुलेट करनी है। तो देखो कैसे करेंगे। नेक्स्ट इसने हमें एक और इंफॉर्मेशन गिवन है, एट थाउजेंड ट्रांसफ़र कर दिया हमने कैपिटल रिजर्व में, तो कैपिटल रिजर्व इसके बाद एंट्री होती है इसकी, ठीक है। क्या होती है, share forfeiture to capital reserve. अब हमें पता है कैपिटल रिजर्व में कितना है, आठ हजार, आठ हजार, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा हमारा, देखो इसको कैलकुलेट करेंगे हम तो कैसे आ जाएगा, शेयर फोरफीचर में कितना है ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है, इनटू कितने शेयर्स का हम निकाल रहे हैं भाई टू थाउजेंड शेयर्स, और कितने शेयर्स थे हमारे पास, मतलब फोर फीट हमने कितने करे फोर थाउजेंड, तो ये क्या आ जाएगा हमारा, इसको सॉल्व करो आप तो ये आ जाएगा ट्वेल्व थाउज़ेंड ठीक है? अब ट्वेल्व थाउज़ेंड में से हम कैपिटल रिजर्व की अमाउंट अगर माइनस कर देते हैं तो ये हमारा आ जाएगा भाई शेयर फोर फीचर ठीक है? ये वाली अमाउंट आ जाएगी जो कि हम किसमें डालेंगे? शेयर फोर फीचर डिस्काउंट वाली में, ठीक है? तो शेयर फोर फीचर में हमें पता चल गया। चार हज़ार loss on reissue four thousand amount हमारी निकल के आ गई। तो अभी पता चल जाएगा बैंक अकाउंट में कितना है, फोर्टी थाउज़ेंड में से फोर थाउज़ेंड माइनस करेंगे तो थर्टी सिक्स थाउज़ेंड अमाउंट आ गई। ठीक है, अब इन्होंने रेट पूछा है कि आप री इशू रेट, ठीक है, तो रेट हम कैसे निकाल लेंगे? थर्टी सिक्स थाउज़ेंड को हम डिवाइड कर देंगे। किससे डिवाइड करोगे भाई? जल्दी बताओ, कितने शेयर्स हम री इशू कर रहे हैं? टू थाउज़ेंड, तो टू थाउज़ेंड से डिवाइड कर दोगे तो ये कितना आ जाएगा हमारा? एटीन। तो आपका आंसर निकल के आ गया एटीन पे आपने री इशू करा है। बात समझ में आई? एटीन सही आंसर है बच्चे, यहाँ पे ट्वेंटी, बैंक में एटीन अमाउंट और शेयर फोर फीचर मतलब डिस्काउंट में कितना आ गया? टू रुपीज़ का आपने क्या दे दिया? डिस्काउंट दे दिया। बात समझ में आई? ठीक है, तो राइट आंसर is eighteen, तो एटीन पे आप टिक लगा लोगे। ठीक है, उसके बाद which of the following statement is are true? Authorised capital is less than issued capital, sorry greater than issued capital. ठीक है, क्या ये सही है हमारा या नहीं है? जल्दी से बताओ। <clears throat> गलत। ठीक है, ऑथोराइज्ड कैपिटल is greater और इक्वल देन इशूड कैपिटल, बिल्कुल सही है। Subscribed capital is less than और इक्वल देन इशूड कैपिटल, बिल्कुल सही है। सब्सक्राइब कैपिटल भाई या तो इक्वल हो सकती है, इससे इशूड कैपिटल से कम होगी। Subscribed capital is greater than issued capital, नहीं भाई, इशू जितना कर रहे हैं उससे ज़्यादा सब्सक्राइब कैपिटल कैसे हो सकती है? नहीं हो सकती। तो इसमें ऑप्शंस हमारे क्या क्या हैं भाई? One only, one and four, two and three. हमने किस पे टिक लगाया है? टू एंड थ्री पे, तो सी वाला is the right option. ठीक है, Mickey, Tom and Jerry were partners in the ratio of 532 on 31st March 2021. Their book reflected a net profit of two lakh ten thousand. As per the terms of the partnership deed, they were enti- entitled for interest on capital amounted to Eighty thousand, sixty thousand and forty thousand respectively. Beside this salary of 60,000 each was payable to Mickey and Tom. Calculate the ratio in which the profit would be appropriate. ठीक है, अब देखो इसको कैसे करोगे। सबसे पहले हम जल्दी से पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बना लेते हैं रफली। ठीक है, अब देखो एनपी हमें कितना गिवन है भाई क्वेश्चन में, टू लाख टेन थाउजेंड। ठीक है, और ये क्या बोल रहा है, कैपिटल आईओसी दे रहा है भाई ये अपने पार्टनर्स को, कितना कितना दे रहा है, eighty thousand, sixty thousand and forty thousand. Total कितना आ रहा है हमारे पास, वन लाख एट्टी थाउजेंड। ठीक है, उसके बाद ये क्या बोल रहा है, beside there is a salary of sixty thousand each payable to Mickey and Tom. मतलब मिकी एंड टॉम को ये सैलरी दे रहा है सिक्सटी थाउजेंड, यहीं लिख लेते हैं sixty thousand and sixty thousand. ठीक है, अगर आप इसे कैलकुलेट करोगे बच्चे तो ये आपका कितना आ रहा है, यहाँ पे तो हमारा आ रहा है प्रॉफिट कितना है हमारे पास टू लाख टेन थाउजेंड, लेकिन आप इसे कैलकुलेट करोगे तो ये हमारा ज़्यादा आ रहा है, थ्री लैक्स आ रहा है। क्या हम ये प्रॉफिट दे सकते हैं? प्रॉफिट में से हम ये चीज़ें पार्टनर्स को दे सकते हैं? नहीं दे सकते, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, एक्सपेंस में रेशियो निकाल लेंगे। ये वाला क्वेश्चन आप लोगों ने किया भी होगा जब क्वेश्चन किया होगा बच्चे। तो देखो कैसे करोगे, मिकी, टॉम एंड जेरी, तीनों के नाम लिख लिया हमने। अब देखो हम इनको क्या क्या दे रहे हैं, इनके कॉलम में लिख लेते हैं। पहले तो भाई आईओसी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल सबको मिल रहा है, तो एट्टी थाउजेंड मिकी को मिल रहा है, sixty thousand and forty thousand Jerry को मिल रहा है। सैलरी किस किस को मिल रही है, मिकी को और टॉम को, तो sixty thousand and sixty thousand. अब करो इसका टोटल कितना आ जाएगा, वन लाख फोर्टी थाउजेंड, इसका one lakh twenty thousand Tom का एंड जेरी का आ जाएगा फोर्टी थाउजेंड। अब इसका हमें रेशियो निकालना है, तो रेशियो कैलकुलेट कर लो, कितना आ जाएगा, तो ये आ गया हमारा seven is to three is to two, sorry two, seven is to six is to two. ठीक है, बात समझ में आई। जब भी ऐसा वाला क्वेश्चन आएगा बच्चे, हम देखो प्रॉफिट नहीं, प्रॉफिट में से हम ये सारी चीज़ें नहीं दे सकते क्योंकि ये हमारी ज़्यादा आ रही है, थ्री लैक्स की आ रही है, तो हम एक्सपेंस जो जो हमें देना है उनका हम रेशियो निकाल लेंगे। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी, सेवन सिक्स टू। अब नेक्स्ट देखो <clears throat> थर्टी क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चन में क्या बोला है, Mohit has been allotted for 600 shares by Govind Limited on pro rata basis, which had issued 2 shares for every 3 applied. मतलब जिन्होंने 3 के लिए अप्लाई किया होगा उन्हें 2 शेयर्स अलॉट कर रहे हैं, मतलब three is to two ratio आ गया भाई हमारा। बात समझ में आई, प्रो राटा बेसिस पे ये, ये हमारा, ठीक है। He had paid application money of 3 per share and could not pay allotment money of 5 per share. Clear यहाँ तक, ठीक है। First and final call of 2 per share was not yet made by the company. Company ने अभी तक final, first and final call नहीं मंगवाया है। His shares were forfeit कर लिए उसके shares. The following entry was passed. तो हमें अमाउंट देखनी है, कितनी अमाउंट किस कॉलम में हमें लिखना है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है बच्चे, ये करोगे कैसे इसे देखो। क्वेश्चन नंबर 30, ठीक है। क्वेश्चन में हमें पता है कि अलॉटेड तो हमें गिवन है, अलॉटेड गिवन है कितना, 600 शेयर्स। अप्लाई निकालना है कि भाई कितनों ने अप्लाई किया होगा कि हमने उसे 600 अलॉट किया होगा। अब देखो अप्लाई निकालोगे कैसे, आपको पता है रेशियो गिवन है कि भाई three is to two ratio given है। जिन लोगों ने 3 के लिए अप्लाई किया था उन्हें हमने सिर्फ 2 ही दिया है, 2 ही शेयर्स गिव अलॉट करे हैं, ठीक है। तो ये कैसे हो जाएगा, 6000 इंटू थ्री बाई टू करोगे तो ये हमें निकल जाएगा भाई टू थ्री ज़ा six, three hundred, three hundred, nine hundred लोगों ने मतलब 900 अप्लाई किए थे, जिसमें से हमने 600 ही अलॉट करे हैं शेयर्स। बात समझ में आई बच्चे यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद देखो 900 शेयर्स हमें एंट्री क्या पास करनी है, his shares were forfeited. Forfeiture वाली एंट्री क्या होती है पहले वो कर लो, फिर मैं आपको कैलकुलेशन करना बताऊंगी। Share Capital account to share allotment, क्योंकि अलॉटमेंट का पैसा हमें नहीं मिला, टू शेयर फोरफीचर। ठीक है, बात समझ में आ गई यहाँ तक। अब देखो 900 के हिसाब से हमें मनी रिसीव हुआ होगा, एसएस अमाउंट वाला केस है भाई। 900 के हिसाब से हमें एप्लीकेशन मनी रिसीव हुआ होगा तो कितना, 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा ये हमारा 2700। ठीक है, लेकिन हमने अलॉट कितने करे थे, 600 शेयर्स, तो हमें मिलना कितना चाहिए था 1800, तो एसएस अमाउंट कितनी हो गई हमारी 900, राइट। तो इसको क्या करेंगे हम अलॉटमेंट में एडजस्ट कर लेंगे। अब देखो अलॉटमेंट पे हमें कितनी अमाउंट, कितने मनी रिसीव होना था, 600 शेयर्स थे, अलॉटमेंट मनी हमारा कितना है भाई 5 पर शेयर, तो उस हिसाब से हमें कितना रिसीव होना था 3000, लेकिन जिसमें से हम 900 ऑलरेडी हम एडजस्ट कर चुके हैं, तो हमें एक्चुअली में कितना रिसीव होना था 2100, जो कि हमें रिसीव नहीं हुआ है, राइट। यही कहना चाह रहा है ये। और इसने शेयर फोरफीट कर लिया, तो इसकी देखो एंट्री कैसे हो जाएगी, शेयर कैपिटल अकाउंट में क्या अमाउंट आ जाएगी भाई हमारी, कितने शेयर्स थे हमारे 600 शेयर्स, उसने फोरफीट कर लिए, तो 600 इंटू एट करेंगे हम। 8 क्यों किया है आपको पता है बच्चे, क्योंकि ये बोल रहा है फर्स्ट एंड फाइनल कॉल अभी हमने मंगवाई नहीं है। ठीक है, तो 5 प्लस 3 8 होता है हमारा, इसीलिए शेयर कैपिटल में वो अमाउंट चली जाएगी हमारी। तो कितना आ जाएगा ये हमारा 4800। शेयर अलॉटमेंट में कितना आ जाएगा भाई, कितना पैसा उसने नहीं दिया, 2100। ठीक है, एंड <clears throat> share forfeiture में कितनी अमाउंट आ जाएगी हमारी, शेयर फोरफीचर में या तो आप बैलेंस करके निकाल सकते हैं या फिर इसका एक और तरीका है। देखो कितने शेयर्स है, 600 शेयर्स, और उसने एप्लीकेशन की अमाउंट दे दी, मतलब 3 रुपीज़ के हिसाब से हमारे पास कितनी अमाउंट आ गई, 1800 अमाउंट हमें मिल गई है। ठीक है, लेकिन प्लस ये जो 900 एसेस हमने निकाला था ये भी तो हमें मिल गया, हमने फोरफीट कर लिया, ये ऑलरेडी उसने पे कर दिया था ना, 900 तो ऑलरेडी हमें मिल गया। ठीक है, तो ये 900 भी हम ऐड कर देंगे इसमें, तो ये कितना आ जाएगा हमारा 2700। बात समझ में आई आप लोगों को? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 4800, 2700 एंड 2100। तो सी आ जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है।
अब देखो next <clears throat> thirty one, Given below are two statements, one labeled as assertion and the other labeled as reason. Assertion A का, in case of share issued on pro rata basis, excess money received at the time of application can be utilized till allotment only. तो भाई ये बिल्कुल गलत है। अगर हमारी ज़्यादा ही एसेस अमाउंट हो जाती है तो हम उसे कॉल्स पे भी एडजस्ट कर सकते हैं, सिर्फ अलॉटमेंट तक सीमित नहीं रहता। ठीक है, तो ये फर्स्ट केस तो हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। अब रीजन देखते हैं। Company has to pay interest on call in advance at 12% per annum for amount adjusted toward call if any. In the context of the above two statement which of the following is correct? तो सेकंड बिल्कुल राइट है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? Both A R are true but R is not explanation of working capital management. Both A and R are true, R is the correct explanation. Both A are false, A is false and B is true. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। बात समझ में आई बच्चे? ठीक है, अब नेक्स्ट देखो, Ajay and Vinod are partners in the ratio of three is to two. Their fixed capital were 3 lakh and 4 lakh respectively. After the close of account for the year, it was observed that the interest on capital, which was agreed to be provided at 5% per annum, was error, erroneously provided at 10%. हमें देना था 5% लेकिन हम गलती से हमने 10% दे दिया। ठीक है, by what amount will Ajay's account be affected if partner decide to pass an adjustment entry for the same? तो सिंपल कैसे करेंगे हम <clears throat> बताओ। देखो 32 बहुत ही सिंपल है। ठीक है, अजय एंड विनोद, ठीक है, हमने गलती से क्या कर दिया, interest already credited at 10%, हम इसे मंगवाएँगे भाई वापस करो ये वाला इंटरेस्ट, हम आपको जो करेक्ट इंटरेस्ट है वो प्रोवाइड करेंगे। तो ये हमारा हो जाएगा डेबिट। ठीक है, तो कितना आ जाएगा भाई 10% के हिसाब से 30,000, 3 लाख का 10% 30,000 एंड 4 लाख का 10% 40,000। ठीक है, उसके बाद interest that should been credited. कितना क्रेडिटेड होना था भाई? एट फाइव परसेंट, तो हम इसे क्रेडिट कर देंगे। कितना आ जाएगा ये हमारा? Fifteen thousand and twenty thousand, ठीक है। थर्टी थाउजेंड का five percent fifteen thousand and four lakh का, सॉरी थ्री लाख का five percent fifteen thousand and four lakh का फाइव परसेंट ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएगा। अब आप इसको माइन लेस कर दो तो ये आपका कितना आ जाएगा भाई? Fifteen thousand and twenty thousand. तो साइन किसका बड़ा है तो ये आ जाएगा हमारा डेबिट, ठीक है। अब जो इनका टोटल है, टोटल कितना है? Fifteen plus twenty, thirty five thousand. तो हमारा प्रॉफिट इंक्रीज हो जाएगा इससे, profit increased by thirty five thousand, ठीक है। अब हम इसको किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे? थ्री इज टू टू में। तो three is to two ratio में आप इसे डिस्ट्रीब्यूट कर दो तो ये आपका आ जाएगा भाई ट्वेंटी वन थाउजेंड, इसे हम क्रेडिट कर देंगे एंड यहाँ पे आ जाएगा आपका फोर्टीन थाउजेंड। तो आप इसे कैलकुलेट कर लो, ये आ गया सिक्स थाउजेंड, किसका आ जाएगा क्रेडिट एंड सिक्स थाउजेंड, ये आ गया हमारा डेबिट। तो Vinod's capital account to Ajay's capital account, तो देखो सॉरी करंट अकाउंट, तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी, ठीक है। Ajay's current account will be credited by thirty five thousand, sorry B B B हमारा आंसर सिक्स थाउजेंड आ रहा है। तो यहाँ पे क्या पूछा है? एडजस्टमेंट एंट्री बोला है अजय का, तो अजय का करंट अकाउंट हम क्या कर देंगे भाई? क्रेडिट कर देंगे सिक्स थाउजेंड से, ठीक है, सिक्स थाउजेंड क्रेडिट कर देंगे। अब नेक्स्ट थर्टी थ्री क्वेश्चन देखो बच्चे, थर्टी थ्री क्वेश्चन में हमें क्या बोला है? Vishnu limited forty five twenty shares of ten each, eight called up, eight called up है हमारा, ठीक है। On which John had paid application and allotment money five per share. Of these fifteen shares were reissued to Prakhar as fully paid up for six per share. What is the balance in the share forfeiture account? यहाँ पे पूछा है बैलेंस शेयर फोरफीचर अकाउंट में, ठीक है, after the relevant amount has been transfer to capital reserve account. तो देखो इसको कैसे करोगे आप, सिंपल जर्नल एंट्री समझना आराम से, ठीक है। थर्टी थ्री क्वेश्चन में सबसे पहले भाई क्या शेयर फोरफीचर की एंट्री होगी, फोरफीट कर रहे हैं हम, तो share capital account to call in arrear to share forfeiture. Forfeit हम कितना कर रहे हैं भाई, ट्वेंटी शेयर्स को, ठीक है, लेकिन कॉल्ड अप कितना है हमारा, क्लियरली हमें गिवन है एट, तो एट से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा one sixty. Call in arrears हमारा कितना आ जाएगा भाई, ट्वेंटी इंटू थ्री, ठीक है, तो ये कितना आ गया हमारा सिक्सटी। उसके बाद शेयर फोरफिट हमने कितना कर लिया भाई, कितनी उसने अमाउंट हमें दे दी, फाइव पर शेयर उसने हमें रिसीव हो गई है, ठीक है, तो ट्वेंटी इंटू फाइव, तो ये हमारा कितना आ जाएगा हमारा हंड्रेड। यहाँ तक क्लियर बच्चे, सभी को समझ में आया। नेक्स्ट रीइशू की एंट्री क्या होती है हमारी, bank account share forfeiture to share capital account. अब देखो ये रीइशू कितना कर रहा है, फिफ्टीन, ठीक है, रीइशू फिफ्टीन कर रहा है, और एक शेयर हमारा कितने का था, टेन रुपीज़ का, तो ये आ गया हमारा वन फिफ्टी। बैंक अकाउंट में कितनी अमाउंट आ जाएगी भाई, ये बोल रहा है ना रीइशू to Prakhar as fully paid up six per share, तो सिक्स पर शेयर मतलब फिफ्टीन इंटू सिक्स नाइन्टी, ठीक है, और शेयर फोरफीचर में कितना आ जाएगा हमारा सिक्सटी, फोर रुपीज़ का डिस्काउंट इंटू फोर, तो सिक्सटी आ गया, ठीक है। अब next capital reserve share forfeiture to capital reserve में कितनी अमाउंट जाएगी, देखो कितना है शेयर फोरफीचर में हंड्रेड, रीइशू कितना कर रहे हैं फिफ्टीन शेयर्स, नीचे ट्वेंटी शेयर्स का हमें ये गिवन था शेयर फोरफीचर में अमाउंट, तो इसको आप कैलकुलेट करोगे तो ये आपका आ जाएगा भाई कितना, सेवेंटी फाइव अमाउंट आ गई। अब सेवेंटी फाइव में से हम सिक्सटी माइनस कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा फिफ्टीन, जो कि हम कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफ़र करेंगे, ठीक है। अब ये हमसे क्या पूछ रहा है, बैलेंस ठीक है? What is the balance in the share forfeiture account? Forfeiture account बनाना है हमें। फोरफीचर अकाउंट में कितना बैलेंस आएगा, ठीक है, शेयर फोरफीचर में। तो शेयर फोरफीचर देखो ऊपर हमारा अकाउंट क्या है, यहाँ पे क्रेडिट हो रहा है, हंड्रेड से हम इसे क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। शेयर कैपिटल हंड्रेड से हमने क्रेडिट कर दिया, जैसे आप लेजर में पोस्टिंग करते थे बिल्कुल वैसे ही हमें यहाँ पे करना है बच्चे। उसके बाद शेयर फोरफीचर यहाँ पे क्या हो रहा है हमारा डेबिट, तो हम इसे डेबिट साइड में शो कर देंगे, ठीक है। शेयर कैपिटल के नाम से कितना सिक्सटी, यहाँ पे भी हमारा शेयर फोरफीचर क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है। कैपिटल रिजर्व कितना फिफ्टीन, तो हंड्रेड में से सिक्सटी और फिफ्टीन को अगर हम माइनस करेंगे तो ये यहाँ पे हमारा बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा, ठीक है। कितनी आ जाएगी ये वाली अमाउंट, ट्वेंटी फाइव। बात समझ में आई? तो ट्वेंटी फाइव इसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन सी क्लियर, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखो, New Fund Limited took over business of Old Land Limited and paid for it by issue of thirty thousand equity shares of hundred each at par along with six percent preference shares of one, uh, along with 6% preference shares of 10 crore at a premium of 5% and a check of 8 lakhs. What was the total agreed purchase consideration payable on to Old Land Limited? बहुत ही सिंपल है। थर्टी थाउजेंड इक्विटी शेयर्स है एट रुपीज हंड्रेड ईच, तो ये हमारा कितना आ जाएगा भाई, कैलकुलेट करके बताओ। थर्टी थाउजेंड इंटू हंड्रेड करेंगे, थर्टी लाख, थर्टी थाउजेंड इंटू हंड्रेड, मैं यहाँ पे सॉल्व करके दिखा रही हूँ आप लोगों को, तो ये आ जाएगा हमारा थर्टी लाख, ठीक है। उसके बाद ये बोल रहा है कि सिक्स परसेंट हमें preference shares premium of five percent करना है, तो इस पे फाइव परसेंट आप करोगे, इंटू फाइव परसेंट करोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, फाइव लाख, ठीक है। और हमने चेक दिया है एट लैक्स का, तो ये टोटल करो आप यहाँ पे, तो टोटल आपका कितना आ जाएगा भाई, One crore forty three lakhs, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी। इज इट क्लियर बच्चे? ठीक है, सिंपल था ये वाला तो। अब नेक्स्ट देखो thirty five question. A B partners हैं in the ratio of three is to two. C को एडमिट कर रहे हैं as a partner and he takes one fourth of his share from A. A से वो वन फोर्थ ले रहा है तो बी का कितना हो जाएगा? थ्री फोर्थ। बी से कितना ले रहा है वो? थ्री फोर्थ, ठीक है। A B gives three by sixteen from his share, लेकिन बी कितना दे रहा है? Three by sixteen of his share to C. तो सी का शेयर हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एज्यूम कर लेते हैं कि सी का शेयर हम एक्स रख लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा भाई, बी से वो कितना ले रहा है? Three by four of X, ठीक है, जो कि हमारा आ जाएगा। बी का कितना है, बी कितना दे रहा है? थ्री बाई सिक्सटीन। तो एक्स की अमाउंट हम कैलकुलेट कर सकते हैं बच्चे यहाँ पे। तो एक्स क्या हो जाएगा? Three by sixteen into four by three, तो ये आ जाएगा हमारा one by one by four. तो एक्स की अमाउंट क्या आ गई हमारी? वन बाई फोर। तो A is the right answer. Krishna limited.